Hello everyone, welcome. Okay, तो आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं, सॉल्व करेंगे numericals on the basis of formula of the compound in solid state chemistry. आपने देखा होगा कि काफी न्यूमेरिकल्स पूछे जाते हैं कि आपको एक कोई कंपाउंड दे रखा होगा, उसका फॉर्मूला जनरेट करके दिखाना है, मतलब फॉर्मूला बताना है कि क्या हो सकता है उस कंपाउंड का, और वो कंपाउंड किसी भी लैटिस में हो सकता है। मतलब जैसे यहाँ पे आपको न्यूमेरिकल देखने को मिल रहा होगा कि compound is formed in FCC lattice. मतलब ये सब कुछ चीजें, ये जो न्यूमेरिकल्स है ये काफी इंपॉर्टेंट है फॉर एमसीक्यू क्वेश्चंस के लिए जनरली। ओके, तो यहाँ पे वही हम डिस्कस करेंगे और इसके लिए आपको कुछ आइडिया होना चाहिए, जैसे टेट्राहेड्रल वॉइड्स, ऑक्टाहेड्रल वॉइड, जैसे हमने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया था। ओके, और आपको ये दूसरा पार्ट ये है कि आपको उन चीजों का भी आइडिया होना चाहिए, जैसे यहाँ पे लैटिस पॉइंट का कंट्रीब्यूशन, कि कॉर्नर्स पे लैटिस पॉइंट का कंट्रीब्यूशन क्या हो सकता है, एजेस पे क्या हो सकता है, एफसीसी के केस में क्या हो सकता है, राइट। ये सब कुछ वीडियोस मैंने ऑलरेडी बना के रखी हुई हैं और वो सभी वीडियोस मैंने एक Playlist में रखी हुई हैं, that is solid state chemistry में, और उस Playlist का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में होगा, वहां से आप देख सकते हैं या फिर आई बटन पर क्लिक करके भी आप दे सकते हैं, राइट। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। Now the first question is, if a compound is formed in FCC lattice, यहां पे आपने चीज जो मेन मेन पॉइंट होते हैं ना उसको अंडरलाइन कर ले, अंडरलाइन कर लेना होता है, राइट। यहां पे एफसीसी लैटिस दे रखा है, ओके। और दूसरी चीज विद, विद यहां पे उसने बोला कि उस कंपाउंड में कौन कौन से एटम्स हैं, उसकी बारी आ गई, एम एटम्स हैं, और एन, एम एटम्स जो है वो कहां पे हैं, कॉर्नर्स पे हैं, unit cell के कॉर्नर्स पे हैं, राइट। और जो दूसरे एटम है that is N atoms, वो कहां पे हैं, फेस सेंटर पे हैं। मतलब एफसीसी में क्या क्या होते हैं कि जो लैटिस पॉइंट होते हैं वो कॉर्नर्स पे भी होते हैं और फेस सेंटर्स पे भी होते हैं। जैसे यहाँ पे हमने डिस्कस किया था कल, यहाँ पे प्रीवियस वीडियो में देखो यहाँ पे क्या था कि कॉर्नर्स पे थे लैटिस पॉइंट और एज वेल एज हर फेस के सेंटर पे थे। तो ये क्या था, हमने बोला था ये एफसीसी लैटिस था, राइट। अब यहाँ पे जो कंपाउंड है वो एफसीसी लैटिस में है, उसमें दो एटम्स हैं, M M and N. M atoms corners पे है और एन एटम्स कहां पे है, फेस सेंटर पे है। तो उस कंपाउंड का हमने फॉर्मूला बताना है क्या हो सकता है। ओके, ये काफी इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल है। अब यहां पे सबसे पहले जो आपको गिवन होगा वो सबसे पहले यहां पे लिख लेना है। एम एटम्स कहां पे है हमारे पास, कॉर्नर्स पे है, और जो एन एटम्स है वो कहां पे है, फेस सेंटर पे, फेस सेंटर्स पे।
अब यहाँ पे आपको पता होगा कॉर्नर्स कितने होते हैं क्यूब में, एट ही होते हैं ना, एट कॉर्नर्स होते हैं। और हमारे पास जो लैटिस पॉइंट का कंट्रीब्यूशन होता है कॉर्नर्स पे वो कितना होता है, वन बाई एट। ये हमने ऑलरेडी डिस्कस किया था वीडियोस में। तो क्या हो जाएगा, इसको मल्टीप्लाई करो यार, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, कितना आया, वन आया, राइट। अब हम बात करते हैं यहाँ पे फेस सेंटर के लिए एन एटम्स पे। तो एन एटम्स फेस सेंटर पे हैं और टोटल फेस कितने होते हैं, जैसे यहाँ पे unit cell की बात हो रही है ना, यहाँ पे देखो unit cell है, तो unit cell एज अ क्या होता है, क्यूब ही हम लेट करते हैं ना, तो क्यूब के कितने फेसेस होते हैं, सिक्स ही होते हैं, आपको पता है। तो यहाँ पे सिक्स मल्टीप्लाई और कितना कंट्रीब्यूशन होता है लैटिस पॉइंट का फेस पे, फेस सेंटर पे कितना होता है, one by two, one by two. So इसको, अ, सॉल्व किया, कितना आया, थ्री आया। सो यहाँ पे आ गया थ्री। ओके, तो यहाँ पे एम, एम एटम्स का कितना कंट्रीब्यूशन है, वन, और एन एटम्स का कितना कंट्रीब्यूशन है, थ्री। तो यहाँ पे रेशियो क्या आएगी, वन एम रेशियो एन, कितनी रेशियो आ सकती है, तो एम रेशियो एन रेशियो, ये भी रेशियो भी आपको पूछ सकते हैं कि कितना आया हमारे पास, एम के लिए कितना आंसर आया वन, रेशियो एन के लिए कितना आया थ्री। तो इस कंपाउंड में आपको पता लगा कि यहाँ पे एम एटम्स कम है और एन एटम्स ज्यादा है, तीन गुने ज्यादा है, कितने, किससे, एम से, राइट। तो इसका जो फॉर्मूला होगा कंपाउंड को वो क्या बन गया, एम एन थ्री, ये बन गया। वन यहां पे लिख सकते हो। ओके, वैसे तुम वन को निग्लेक्ट ही कर दो तो क्या बन गया इस, इस कंपाउंड का formula, M N three. Now next question, a compound A X B Y has a cubic structure. यहाँ पे अब जैसे वहां पे लिखा होता फर्स्ट में एफसीसी स्ट्रक्चर ना, मतलब एफसीसी लैटिस, अब यहाँ पे क्यूबिक स्ट्रक्चर है, तो सिंपल ही है, क्यूब ही होता है ना, क्योंकि जितने भी हम unit cell की बात करते हैं एज अ क्यूब ही होता है, तो कुछ भी नहीं है। विद ए एटम्स जो है यहाँ पे, ए एटम्स कहाँ पे हैं, कॉर्नर्स पे भी हैं, all the corners as well as all the face centre, मतलब ए जो एटम्स हैं वो कॉर्नर्स पे भी हैं और फेस सेंटर्स पे भी हैं। दूसरी चीज, बी एटम्स जो हैं वो उन्होंने occupy four tetrahedral voids, B atoms ने चार टेट्राहेड्रल वॉइड्स ऑक्यूपाई करके रखी हुई हैं। उसने बोला कि एक्स और वाई की वैल्यूज क्या हो सकती हैं, बस ये है, इसमें एक्स और वाई की वैल्यू पता करनी है। अब सबसे पहले यहां पे जो गिवन है वो लिख दो। ए एटम्स की बात करते हैं, ए एटम्स कहां पे हैं, कॉर्नर्स पे भी हैं, as well as, as well as अगर लिखा होगा तो प्लस करना है। और दूसरा पार्ट क्या दे रखा है, वो कहां पे है, फेस सेंटर्स पे, फेस सेंटर्स पे। और कॉर्नर्स कितने होते हैं क्यूब में, एट ही होते हैं, और उनका कंट्रीब्यूशन भी साथ में मल्टीप्लाई करना होता है, जैसे यहां पे किया था into one by eight plus face centre यहाँ पे दे-, देखा था क्यूब में कितने होते हैं, सिक्स होते हैं, उसका कंट्रीब्यूशन भी साथ में करना होता है वन बाई टू, तो ये आ जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा थ्री। सो यहाँ पे आएगा वन, इसको सोल्व करो वन आ जाएगा plus that is one into one, one ही आ गया, plus as a plus, and यहाँ पे आ गया थ्री।
कितना आ गया हमारे पास, ए के लिए फोर आ गया। अब बी के लिए बात करते हैं, B occupy four tetrahedral voids. B ने जो है सिर्फ फोर टेट्राहेड्रल वॉइड्स ही ऑक्यूपाई करके रखी हुई हैं, तो सिंपल यहां पे लिख दो four tetrahedral, short form is TD, tetrahedral voids, right. अब यहां पे इसका कंट्रीब्यूशन करने की सिंपल जरूरत नहीं है, सिंपल यहां पे लिखा है फोर टेट्राहेड्रल वॉइड्स, तो सिंपल हमें पता लग गया कि बी की वैल्यू क्या है, सिंपल फोर ही है। ये नहीं करना कि टेट्राहेड्रल वॉइड्स हमारे पास कितनी थी, फोर थी, एट थी, जो भी है उसको मल्टीप्लाई किया फोर से, ऐसा कुछ नहीं करना। जो आपको दे रखा है, अगर यहाँ पे लिखा होता टू ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स तो बी की वैल्यू टू होनी थी। सिंपल जो इसके आगे लिखा होगा वही बी की वैल्यू होगी, बस इतना हो गया। तो यहाँ पे ए की वैल्यू कितनी आई, फोर, और बी की वैल्यू कितनी आई, बी की वैल्यू भी कितनी आई, फोर आ गया, राइट। अब यहाँ पे इससे पता लग गया ए के साथ क्या है, एक्स है, और बी के साथ क्या है, वाई है। तो जो ए की वैल्यू होगी वही एक्स की वैल्यू होगी, और जो बी की वैल्यू होगी वही वाई की वैल्यू होगी। तो यहां से पता लग गया कि x is equal to four and Y is equal to four. अगर हमने रेशियो निकालनी हो तो क्या आएगी, एक्स रेशियो वाई क्या रेशियो आएगी। वैसे तो हमें यहाँ पे पूछा नहीं गया, सिंपल एक्स और वाई की वैल्यू पूछी थी। अगर आपको बाई चांस ऐसे ही रेशियो निकालनी आती है तो क्या करोगे, एक्स की वैल्यू कितनी आई फोर और वाई की कितनी आई थी फोर, फोर रेशियो फोर। आगे सोल्व कर सकते हो। अगर तो ऑप्शन में ये दे रखा है तो टिक कर दो, अगर ऑप्शन में ये नहीं दे रखा तो आप क्या करोगे, वन रेशियो वन लिखोगे, क्योंकि फोर फोर कैंसिल हो गया तो सिंपल क्या आ गया, वन रेशियो वन। फर्दर आगे कैलकुलेट कर सकते हो आप। तो यहां से पता लग गया कि ए एक्स और बी वाई इक्वल टू कितना आया, A four and B four. तो सिंपल हमने क्या किया, एक्स और वाई की वैल्यूज पुट कर दी यहां पे। So that's it. I think ये जो दो न्यूमेरिकल्स मैंने करवाए हैं ये आपको आइडिया देने के लिए ही बताया था कि इस तरह के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे from the formula of the compound, कि या तो आपको सिंपल फॉर्मूला आपको पूछेंगे कि क्या हो सकता है, आपको लैटिस दे सक, दे सकते हैं, एटम्स दे रखे होंगे, वो कहाँ कहाँ पे लाई कर रहे हैं, वो आपको हिंट दे रखा होगा, तो आपने इन चीज़ों का ध्यान रखना है। और दूसरी चीज़, जैसे यहाँ पे इस क्वेश्चन में आपको ऑलरेडी कंपाउंड दे रखा है, उसमें एटम्स भी दे रखे हैं कि ए बी एटम्स हैं और उनकी पोजीशन भी दे रखी है, और आपको पूछा गया कि यहाँ पे एक्स और वाई की वैल्यू क्या सक-, क्या हो सकती है। तो इस तरह के डिफरेंट डिफरेंट ऐसे कुछ पूछ सकते हैं, बस यहाँ पे यही इंपॉर्टेंट थे। तो अगर आपको ऐसा कोई भी मॉडिफाई करके अगर आपको न्यूमेरिकल दे देंगे, आई होप आप सोल्व कर सकते हो। सो आई होप ये वीडियो आपको काफी हेल्पफुल रही होगी। तो ऐसे ही वीडियोस के लिए प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Happy learning.